इन राशियों की लव लाइफ रहेगी बढ़िया। मेष राशि, जिन लोगों की मंगल के गोचर के दौरान लव लाइफ अच्छी रहने वाली है, उसमें सबसे पहले मेष राशि का नाम आता है। आपके पहले भाव में मंगल गोचर करने जा रहे हैं। इसका आपके प्रेम एवं वैवाहिक जीवन पर अनुकूल प्रभाव पड़ेगा। आपका और आपके जीवन साथी का रिश्ता मजबूत होगा और आप दोनों रिश्ते में अच्छी प्रगति हासिल करेंगे। कुल मिलाकर मंगल का ये गोचर आपके प्रेम संबंध में खुशियां लेकर आने का काम करेगा। मिथुन राशि। मिथुन राशि के ग्यारहवें भाव में ये गोचर होने जा रहा है। इस दौरान पति पत्नी के बीच आपसी तालमेल बहुत अच्छा रहने वाला है। आप दोनों एक दूसरे को बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। इसके साथ ही आपको अपने पार्टनर के साथ क्वालिटी टाइम बिताने का भी मौका मिलेगा। प्रेम जीवन को लेकर आप प्रसन्न और संतुष्ट महसूस करेंगे। कर्क राशि। कर्क राशि के जातकों के लिए मंगल पंचम और दशम भाव के स्वामी हैं और अब मंगल का मेष राशि में गोचर आपके दशम भाव में ही होने वाला है। इस समय आपके और आपके पार्टनर के रिश्ते में सुधार आने की संभावना है। आप दोनों का रिश्ता मजबूत होगा और आप दोनों एक दूसरे के साथ खुश रहेंगे एवं अपने रिश्ते में जुड़ाव महसूस करेंगे। सिंह राशि। सिंह राशि के लिए मंगल चतुर्थ और नवम भाव के स्वामी हैं। मंगल का मेष राशि में गोचर आपके नवम भाव में होने वाला है। आपको इस दौरान अपने पार्टनर के साथ अच्छा समय बिताने का मौका मिलेगा। ये समय आपके प्रेम एवं वैवाहिक जीवन के लिए बहुत अनुकूल है और आप इस शुभ समय का भरपूर लाभ उठा पाएंगे। जीवन साथी के साथ आपके रिश्ते में मजबूती आएगी। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लिए मंगल पहले और छठे भाव के स्वामी हैं और अब वो आपके छठे भाव में गोचर करने जा रहे हैं। आप अपने पार्टनर के साथ आपसी तालमेल बनाए रखने में सफल होंगे। आप दोनों के बीच आपसी समझ भी बढ़ेगी। आप अपने जीवन साथी के प्रेम और स्नेह का आनंद लेते हुए नजर आएंगे। इस प्रकार मंगल का ये गोचर आपके प्रेम जीवन के लिए शुभ साबित होगा। मीन राशि। मीन राशि के लिए मंगल दूसरे और नवम भाव के स्वामी हैं और इस बार मंगल गोचर के दौरान आपके दूसरे भाव में स्थित रहेंगे। इस दौरान आपकी शादीशुदा जिंदगी खुशियों से भर जाएगी। आप प्यार के मामले में बहुत संतुष्ट और प्रसन्न महसूस करेंगे। आप अपने रिश्ते से एक मिसाल कायम करेंगे। आपके और आपके जीवन साथी के बीच प्यार बढ़ेगा। मेष राशि में मंगल का प्रभाव। जब मंगल मेष राशि में होते हैं, तब व्यक्ति अपनी मन की बात को सहजता से व्यक्त कर पाता है।
व्यक्ति आत्मविश्वास से भरपूर और आत्म प्रेरित बनता है। जातक की निर्णय लेने की क्षमता बेहतर होती है। इनमें साहस और दृढ़ संकल्प बढ़ता है। ये अधिक आवेगी और मुखर होते हैं। ये अपनी ऊर्जा से दूसरों को प्रभावित करते हैं। मेष राशि का स्वामी ग्रह मंगल ही है और इसके अलावा मंगल को वृश्चिक राशि का भी स्वामित्व प्राप्त है। इस ग्रह के अधीन आने वाले जातकों में नेतृत्व करने के गुण होते हैं। ये साहसी और ईमानदार होते हैं। मंगल इन्हें अपने सपनों को पूरा करने और अड़चनों को दूर करने के लिए प्रोत्साहित करता है। आप अपने जीवन की चुनौतियों का किस तरह से सामना करते हैं, यह मंगल पर ही निर्भर करता है।